नमस्कार दोस्तों, मैं मनीष स्वागत करता हूं आप सबका online benchers में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं Apache Helicopter के बारे में। अपाचे एक ऐसा हेलीकॉप्टर है जिसे कि अमेरिका की बोइंग कंपनी ने बनाया है, लेकिन ये हेलीकॉप्टर दुनिया में कई देशों में यूज़ किया जाता है और भारत भी इसे यूज़ करता है। लेकिन इस वीडियो में यहाँ पे हम भारत और अमेरिका के हेलीकॉप्टर के बारे में बात करेंगे कि भारत और अमेरिका का जो हेलीकॉप्टर है उसमें बेसिक कुछ डिफरेंस है, जो कि ऐसी कैपेबिलिटीज़ दी गई हैं अमेरिका के अपाचे हेलीकॉप्टर्स को, या कहिए दी जा रही हैं, जो कि करंट में भारत के हेलीकॉप्टर्स में नहीं है। लेकिन जब भविष्य में ये कैपेबिलिटीज़ भारत वाले भी Apache Helicopter में ऐड हो जाती हैं तो ये कहीं ना कहीं और ज़्यादा घातक अटैक हेलीकॉप्टर ये अपाचे बन जाता है। वैसे भी अपाचे काफ़ी ज़्यादा घातक है, आज के समय में भी इसकी कैपेबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन इसमें अमेरिका ने कुछ ऐसी चीज़ें ऐड की हैं अपने Apache Helicopter में जो कि इसे भारत के हेलीकॉप्टर से काफ़ी अलग बना देता है। तो इसमें सबसे पहली कुछ चीज़ें हैं जो हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे रीसेंट जो अमेरिका ने किया है वो क्या किया है, आपको पता होगा Apache Helicopter जो है वो या तो एयरफोर्स यूज़ करती है या तो आर्मी यूज़ करती है, और India में भी ऐसा ही है कि एयरफोर्स और आर्मी दोनों के लिए Apache Helicopter खरीदे गए हैं और नेवी के लिए अलग हेलीकॉप्टर है। लेकिन क्या हो अगर आपको किसी सिचुएशन में आपके जो आर्मी वाले या एयरफोर्स वाले हेलीकॉप्टर हैं अपाचे, वो आपकी नेवी को ज़रूरत पड़ जाए और वो वहाँ पे काम ना आ पाए, तो इसी कमी को दूर करने के लिए अमेरिका ने अपने Apache Helicopter को ऐसी कैपेबिलिटीज़ देना शुरू किया है जिसके थ्रू ये हेलीकॉप्टर नेवी भी यूज़ कर सके। और इसी के दौरान रिसेंटली ही अमेरिका ने एक टेस्ट किया है जिसके थ्रू Apache Helicopter के द्वारा फायर की गई एक मिसाइल ने एक शिप को, एक डमी शिप को 32 किलोमीटर दूर जाके नष्ट किया है। तो ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है इस हेलीकॉप्टर के एक अगले माइलस्टोन के लिए, क्योंकि अभी तक ये सिर्फ एयरफोर्स आर्मी के लिए था, लेकिन अब इसे आप नेवी के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अभी तक इसमें जो मिसाइल लगी हुई थी अपाचे में, वो इसकी सबसे फेमस मिसाइल है हेलफायर। हेलफायर एक एंटी टैंक मिसाइल है और इसकी जो मैक्सिमम रेंज होती है वो जनरली 11-12 किलोमीटर तक की ही होती है। लेकिन अमेरिका ने जिस मिसाइल का टेस्ट किया है उसकी रेंज 32 किलोमीटर तक की है और इस मिसाइल का नाम है स्पाइक NLOS। NLOS का यहाँ पे मतलब हुआ नॉन लाइन ऑफ साइट, यानी कि ऐसी मिसाइल जो कि आपकी जो व्यूइंग एंगल है, आपका जो साइट है जहाँ तक आपकी नज़र जा सकती है वहाँ से दूर जाके, यानी एक तरीके से बियॉन्ड विजुअल रेंज आप समझ सकते हैं, ऐसी जगह जाके अटैक करता है। तो ये जो स्पाइक मिसाइल है इसकी रेंज 32 किलोमीटर तक की है और ये भी एक ATGM है। इसके थ्रू आप किसी टैंक को भी मार सकते हैं, साथ ही साथ आप किसी शिप को भी मार सकते हैं, दोनों ही काम ये करती है। तो इस मिसाइल का टेस्ट जो अमेरिका ने किया हुआ है और इसके थ्रू किसी टैंक को नहीं बल्कि एक शिप को डिस्ट्रॉय करने की प्रैक्टिस अमेरिका ने सक्सेसफुली की है। और अब जो Apache Helicopter है उसकी रेंज बढ़ के इस अपग्रेड के बाद 32 किलोमीटर तक की हो जाएगी। तो ये 32 किलोमीटर की रेंज किसी भी अटैक हेलीकॉप्टर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा अच्छी है। और आपको जान के ये आश्चर्य होगा कि ये जो मिसाइल स्पाइक टेस्ट की गई है, ये मिसाइल अमेरिका की नहीं है बल्कि ये मिसाइल इसराइल की है। अमेरिका अभी तक कोशिश कर रहा था कि इस तरह की रेंज में कोई एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल बना ले, लेकिन अभी तक अमेरिका सक्सेसफुल नहीं हो पाया है इसके लिए। इसलिए अमेरिका अपने हेलफायर मिसाइल को ही यूज़ करता है। लेकिन ये जो अपाचे हेलीकॉप्टर्स हैं, इन्हें अमेरिका और भारत के अलावा इसराइल भी यूज़ करता है और इसराइल तो काफ़ी पहले से यूज़ करता है। तो इसराइल ने अपने अपाचे हेलीकॉप्टर्स में इन मिसाइल्स को पहले ही इंटीग्रेट करके टेस्ट वगैरह करके देख लिया है, जिसके थ्रू ये मिसाइल एंटी शिप वॉरफेयर में भी काम आ सकती है और एंटी टैंक वॉरफेयर में भी काम आ सकती है। और इसकी रेंज सबसे प्लस पॉइंट है, इसकी रेंज 32 किलोमीटर तक की है। तो अप टू 32 किलोमीटर ये एक बहुत बड़ा रेंज है किसी भी अटैक हेलीकॉप्टर के लिए, क्योंकि अटैक हेलीकॉप्टर्स में जो मिसाइल लगी होती है वो जनरली 10-12 किलोमीटर तक ही होती हैं। तो ये लगभग तीन गुनी रेंज आपको प्रोवाइड करता है। और सबसे बड़ी बात कि यहाँ पे आपको एक फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है कि आप अपने हेलीकॉप्टर को अगर ज़रूरत आपको पड़ती है तो आप उसे एयरफोर्स आर्मी के साथ साथ नेवी के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो ये इसका दो एक बहुत प्लस पॉइंट है। और अभी जो इसकी ट्रेनिंग हुई है वो अमेरिका के जो पायलट्स हैं जो इस हेलीकॉप्टर को उड़ाते हैं, उन्होंने इसराइल में जाके ली है कि कैसे इसे फायरिंग करनी है, फिर उन्होंने ये काम किया है। अब जब इसका इंटीग्रेशन अमेरिका में हो जाएगा तो उसके बाद फिर क्योंकि भारत अमेरिका और इसराइल दोनों का ही एक अच्छा मित्र है, तो भारत को भी ये मिसाइल मिलने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए और भारत भी इस मिसाइल को इसराइल से खरीद के इसे अपाचे में इंटीग्रेट करके अपनी ताकत को भी बढ़ा सकता है अपने Apache Helicopter की। तो ये तो हुआ एक डिफरेंस जो कि अमेरिका और भारत के अपाचे के बीच में करंट में है। इसके अलावा कुछ दिनों पहले ही एक और अमेरिका ने ऐसा टेस्ट किया है अपने अपाचे हेलीकॉप्टर्स के थ्रू, जो कि भारत में फिलहाल नहीं है अभी वो कैपेबिलिटीज़, लेकिन अमेरिका ने ये कैपेबिलिटी गेन कर ली है। Apache Helicopter जो है ये एक मल्टीटास्किंग अटैक हेलीकॉप्टर अमेरिका इसे बनाना चाहता है और इसी वजह से कुछ दिनों पहले ही अमेरिका ने अपने अपाचे हेलीकॉप्टर्स के थ्रू दो ड्रोन्स को एक साथ कंट्रोल करते हुए उनसे मिसाइल भी फायर की है। तो ये एक बड़ा काम अमेरिका ने किया है, क्योंकि आप जानते हैं जो ड्रोन होते हैं उनकी कहीं ना कहीं लिमिटेशंस होती है। तो एक ड्रोन अगर आप ग्राउंड बेस से ऑपरेट कर रहे हैं तो उनकी लिमिटेशन होगी कि वो किसी पर्टिकुलर एरिया तक ही जाके अटैक कर सकता है। लेकिन अगर आप अपने हेलीकॉप्टर के थ्रू अपने ड्रोन को कंट्रोल कर सकते हैं हेलीकॉप्टर में बैठे बैठे, तो ये अपने आप में आपको बहुत ज़्यादा रेंज प्रोवाइड करेगा कि सपोज करिए आप एनिमी टेरिटरी में 100 किलोमीटर दूर अपने हेलीकॉप्टर से चले गए, फिर आपने अपने ड्रोन्स को लॉन्च किया और वहाँ से आप अपने हेलीकॉप्टर को पीछे रखते हुए आप अपने हेलीकॉप्टर में बैठे-बैठे सामने से दो ड्रोन को कंट्रोल कर रहे हैं। ऐसे दो ड्रोन जो कि मिसाइल से लैस हैं और वो अटैक भी कर सकते हैं, और वहाँ से आप बैठे-बैठे ड्रोन्स के थ्रू मिसाइल को फायर कर देते हैं और आपका दुश्मन नष्ट हो जाता है।
और अगर इन केस आपके दुश्मन ने आपके ड्रोन को ट्रैक कर भी लिया और आपका ड्रोन नष्ट भी कर दिया तो भी आपका सिर्फ ड्रोन का नुकसान होता है, आपका महंगा जो हेलीकॉप्टर है वो भी बचता है, साथ ही साथ आपका पायलट भी सेफ होता है। तो ये जो है एक मैन और अनमैन्ड का प्लेटफॉर्म जो है, इसका कॉम्बिनेशन भारत भी कोशिश कर रहा है। इसके लिए कैट्स वॉरियर सिस्टम एचएएल ने प्लान किया है, जो कि एरो इंडिया शो के दौरान दिखाया गया था। लेकिन भारत की अभी प्लानिंग है और अमेरिका इस फील्ड में काफ़ी आगे है। तो ये जो हेलीकॉप्टर के थ्रू इस तरीके का विंगमैन उन्होंने एक तरीके से अटैच किया है कि आप अपने apache helicpter में बैठ के दो ड्रोन को कंट्रोल कर सकते हो, ऐसे ड्रोन जो कि मिसाइल फायर कर सके। तो ये अपने आप में काफ़ी ज़्यादा काबिलियत आपकी बढ़ा देता है आपके हेलीकॉप्टर्स की। तो ये जो दो काबिलियत है ये अमेरिका ने अपने हेलीकॉप्टर्स के लिए गेन कर ली हैं। करंट में जो भारत अपाचे यूज़ कर रहा है उसमें ये दो काबिलियत नहीं है, लेकिन जैसे ही ये एक मैच्योरिटी स्टेज में दोनों चीज़ें पहुंच जाती हैं अमेरिका में, हम उम्मीद करते हैं कि भारत भी इसे अपने बेड़े में शामिल करेगा। भारत को इसके लिए कुछ एक्स्ट्रा मिसाइल्स खरीदनी पड़ेंगी, भारत को ड्रोन को कंट्रोल करने के लिए ड्रोन भी अमेरिका से खरीदना पड़ेगा। तो ये सब कुछ होगा, लेकिन हो सकता है भारत भविष्य में अपने भी ड्रोन्स को बना के उसे कंट्रोल कर ले इससे, पर वो एक बात की बात है। पर अगर आप चाहें तो अमेरिका से भविष्य में ये चीज़ें लेके अपनी डिफेंस को और ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये यूनिक वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करिए। आपको इसी तरीके की डिफेंस रिलेटेड वीडियोस मिलती रहती हैं। और अगर आपने हमारी पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप हमारी प्लेलिस्ट इंडियन डिफेंस न्यूज़ को फॉलो करें। लिंक आपको आई बटन, डिस्क्रिप्शन और एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा। नमस्कार, जय हिंद।